नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के समय में किसी भी व्यक्ति की पहचान उसकी शक्ल से नहीं बल्कि उसके काम से होती है। इस तस्वीर में दिख रहा ये व्यक्ति दिखने में बेहद साधारण दिख रहा है, लेकिन इसके कारनामे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। आपको बता दें कि साउथ की फिल्मों में स्टंट सीन्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है और यही वजह है कि वहाँ की हर दूसरी फिल्म में कोई ना कोई स्टंट सीन ज़रूर होता है। अगर साउथ के स्टंटमैन के बारे में बात करें तो सबसे पहले नाम आता है actor rajendran जी का। जी हाँ दोस्तों, और आपको बता दें कि 1 जून उन्नीस सौ सत्तावन को Tamil Nadu के थूथुकुडी में जन्मे rajendran का पूरा नाम Motta rajendran है। और आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि वो साउथ की करीब 500 फिल्मों में बतौर स्टंटमैन काम कर चुके हैं। ये Tamil cinema में काम करने वाले एक stunt double हास्य अभिनेता है और ये आप फिल्मों में सिर्फ कॉमेडी रोल ही करते हैं, जिन्हें दर्शक काफ़ी पसंद भी करते हैं और उन्होंने कई फिल्मों में बतौर अभिनेता भी अभिनय किया है। और आपको बता दें कि rajendran अपने लुक के लिए बहुत फेमस हैं और ये दिखने में भी आम लोगों से अलग है। उनके शरीर पर बिल्कुल भी बाल नहीं हैं और ऐसा जन्म से नहीं है, बल्कि इसके पीछे भी एक हादसा है। उनकी ऐसी हालत एक स्टंट करने के कारण हुई थी। राजेंद्र जी को एक फिल्म के स्टंट के दौरान तालाब में बाइक लेकर कूदना था और वो उसमें कूद गए, लेकिन जब राजेंद्र स्टंट ख़त्म कर तालाब से बाहर आए तो उन्हें पता चला कि उस तालाब में फैक्ट्री के द्वारा छोड़ा गया केमिकल का खराब पानी में मिला हुआ था। एलर्जिक रिएक्शन की वजह से इस हादसे के बाद उनके शरीर के सारे बाल जल गए थे और इतना ही नहीं, उनके भौहें और सिर के बाल भी पूरी तरह से उड़ गए थे। और राजेंद्र जी ने उन्नीस सौ बयानवे की फिल्म अमारन से अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की और इस फिल्म के बाद उन्नीस सौ तिरानवे की फिल्म जेंटलमैन और इन फिल्मों के साथ ही दोस्तों थोत्ती जाया और समर अम्बुली और ऐसे बहुत सारे फिल्में हैं जिनमें इन्होंने काम किए। और दोस्तों साउथ फिल्मों के अलावा मलयालम, तेलुगु, कन्नड़ जैसे फिल्मों में भी काम किया, जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया और आज भी पसंद कर रहे हैं। तो दोस्तों यह जानकारी जो है वो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।